नमस्कार दोस्तों, ब्लड का जम जाना सबसे भयानक और ख़तरनाक है। इसमें लाखों रुपया पैसे भी चला जाता है और इंसान का शरीर भी खराब हो जाता है। इससे इंसान के मस्तिष्कगत तरह तरह के समस्याएं होता है, एपिलेप्सी, पागलपन, जितनी भी समस्याएं ज़्यादातर ब्लड के clotting होने के ही पूर्व रूप से देखा गया है। clotting होने से कैसे पेशेंट को बचाया जा सके, इस दिशा में हमें काम करना बहुत ज़रूरी होता है। मैं अपने डायरी से आपके लिए आज एक ऐसा फार्मूला को लेके आया हूँ, इसे आप ज़रूर नोट करेंगे। उसके बाद आप अपने क्लिनिक में रखेंगे, आपके पास कोई पेशेंट आते हैं तो उन्हें आप इस फार्मूला को ज़रूर नोट कराइए। ये हर किसी के घर में अवेलेबल कुछ जो सब्जियां हैं, कुछ जो पदार्थ है, इसके कंपोजिशन से हम पेशेंट के जो clotting है उसको धीरे धीरे ठीक करने में सहायता दे सकते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि clotting आखिर होती क्यों है। तो आयुर्वेदिक ग्रंथ के आधार पर शरीर में कफ के जम जाने से वायु के जो मार्ग वो अवरोध होने के वजह से जब वो शरीर हीट शरीर में आना शुरू होता है, पित्त बढ़ता है उस कफ को पिघलाने के लिए, तो उसी प्रोसेस में शरीर इतना हीट करता है उस कफ को पिघलाने के लिए कि सबसे पहले फिर बुखार आता है। तो इतना बुखार आता है कि उसके वजह से कभी-कभी नसें टूट जाती है, कभी-कभी वहाँ पर रक्त जमना शुरू हो जाता है। तो इसे हम ब्लड का जम जाना या clotting कह सकते हैं। अगर यह काम ब्रेन में हो तो इंसान को brain hemorrhage जैसे समस्याएं हो जाता है। तो सबसे पहले अगर किसी को इस तरह के मस्तिष्क में यानी उसके ब्रेन में अगर बुखार आता है तो सबसे पहला हमारा यह एक कर्तव्य है कि किसी भी कारण से उस व्यक्ति के बढ़ते हुए उस अनकंट्रोल बुखार को कंट्रोल में लाना है। यह काम आपको अपने घर में या ओ पी डी लेवल में करना है, किसी बड़े हॉस्पिटल में एडमिट करने से पहले। तो यहाँ पर बताया जाता है कि आपने जो ठंडा पानी है, इवन की जो बर्फ़ है उसको निकालिए और उस बर्फ़ के ठंडा पानी से कम से कम पचास या साठ एम एल वो पानी तुरंत उस व्यक्ति को आप एनिमा दे दो। एनिमा देने से तुरंत उस व्यक्ति के शरीर में जो गर्मी है वो कम होगा, बाद में जो होगा वो देखा जाएगा। लेकिन गर्मी को कंट्रोल अगर आप नहीं करोगे तो हॉस्पिटल में पहुंचने से पहले ही बंदा मर जाएगा, या उसको brain hemorrhage होगा, या उसको ऐसा कुछ होगा जिसको फिर कंट्रोल करना उसके बाद बड़ी मुश्किल होगा। इसीलिए ठंडा पानी से एनिमा देना नहीं चाहिए, ये आयुर्वेदिक ग्रंथ भी बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर इसके अलावा कोई दूसरा साधन नहीं है और ऐसा करके देखा गया है। और ठंडा जो पानी है, बिल्कुल बर्फ़ वाला पानी से अगर हम यहाँ एनिमा देते हैं तो हमारा जो लार्ज इंटेस्टाइन है वो उसमें शीतलता पैदा होगा और बढ़ता हुआ जो हीट है वो इंस्टेंटली कम हो जाएगा। तो बाद में जो कुछ भी होगा वो देख लेंगे इस इस आ, इस एनिमा से। लेकिन अभी हमारा मुख्य काम क्या था कि उस व्यक्ति के जो बढ़ता हुआ जो भयानक जो मस्तिष्कगत जो ज्वर है उसे हमने बस रोक दिया। उसके बाद घर में नहीं रखना पेशेंट को, हॉस्पिटल तो लेकर के जाना ही है। लेकिन उससे पहले अगर आप ये करेंगे तो पेशेंट का जो brain hemorrhage होने से संबंधित जो दिक्कत आने वाला था वो बच जाएगा। आप यूं लगा लो कि आपने पेशेंट को बचा दिया एक सिर्फ बर्फ़ के ठंडा पानी से साठ एम एल या सत्तर एम एल पानी के एनीमा देने मात्र से। अब उसके बाद अगर किसी आदमी के शरीर में पहले से ही clotting है, यानी ब्लड कहीं पर जमा है, तो ऐसे में आपने ये कुछ चार पांच घर के अंदर जो अवेलेबल जो चीज़ें हैं उसको कलेक्शन करना है। जैसे सबसे पहले आपने लौकी का स्वरस निकालना है एक कप, उसके बाद उसमें आपने पुदीना का रस तीन चम्मच, तुलसी का रस तीन चम्मच, काली मिर्च के दाने उसको पाउडर बनाइए, कम से कम तीन दाने होनी चाहिए, और चौथाई जो चम्मच है उसे आपने पिपली का पाउडर और चौथाई चम्मच अजवाइन, इन सबको मिक्सी में डाल करके ग्राइंड करिएगा और उसके बाद पेशेंट को सुबह और शाम खाली पेट आपने इसको पिलाना है। दोस्तों यह एक ऐसा दवाई है जो कफानुबंध को, जो कफ का जो अनुबंध है उसके वजह से जो शरीर में पित्त बढ़ा था उस कफ को तोड़ने और जलाने के लिए, तो वो यहाँ पर इससे हट जाएगा। मगर कभी-कभी डॉक्टर ने एम आर आई या कोई ऐसा रिपोर्ट निकाला और वहाँ रिपोर्ट में पता चला कि इस पेशेंट को कभी भी clotting हो सकता है, ब्लड जम सकता है, एक भयानक बुखार फीवर से ये व्यक्ति को परेशानी हो सकती है, किसी रिपोर्ट में ऐसा आया, तो अब क्या करें? तो ज़रा इस दवाई को भी, इस कंपोजिशन को भी ज़रा आप नोट कीजिए। सबसे पहले आपने लेना है पिपली, उसके बाद इलायची, फिर बच, हींग, सज्जिखार, सेंधा नमक, सोवर्चन नमक, सौंठ और अजमोद। इसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा, वहां जाकर के आप इसको नोट भी कर सकते हैं। तो इन सभी को आपने बरोबर लेना है और उसके बाद कम से कम आपने इसको एक चम्मच, वो वैसे डिपेंड करेगा कि पेशेंट का शरीर किस तरह का है। अगर पेशेंट कमजोरी नहीं है उसमें, शरीर बिल्कुल ठीक है, अच्छा है शरीर, और उसका एज भी कम से कम ट्वेंटी फाइव से ऊपर है, तो एक चम्मच, या शरीर के हिसाब से, शरीर को देख करके, उसके शारीरिक बल और क्षमता को देख करके आपने इसको एक या आधा चम्मच देना है। खाना खाने के बाद दही के तोड़ बोलते हैं जिसे हम, यानी कि दही को जमाने के बाद जब दही जब जम जाता है तो वहाँ पानी निकलता है उस दही से, बस उस पानी के साथ इसको या इसको खा करके ऊपर से उस तोड़ को आपने पीना है।
तो अगर ऐसा करते हैं तो यह दवाई क्या करेगा, धीरे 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 उस वायु के जो मार्ग है या जो रास्ता है वहाँ स्थित जो कफ है जो उस रास्ता को अवरोध यानी रोक रहा है उसको यह धीरे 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 उसको पकाना, उसको डाइजेस्ट करना और उसको सही रास्ते में ले जा करके शरीर से बाहर निकालने का काम ये कर देता है। तो दोस्तों ये दो फार्मूला आप ज़रूर नोट करें, समय आने पर आपको इसका असर ज़रूर मालूम पड़ेगा। आपके पास ऐसे बहुत सारे पेशेंट आते होंगे, इनके ऊपर आप इस दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। तो आज मुझे दीजिए विदा, आने वाले समय में इसी तरह के दवाइयों का कंपोजिशन का और किसी भी अलग अनेक रोगों के ऊपर फार्मूलेशन अगर आपको चाहिए तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके छोड़िए। हमारा एक दूसरा चैनल Ayushyogi और हमारा एक वेबसाइट Ayushyogi डॉट कॉम, तो यहाँ पर आने वाले बहुत जल्द हम बड़े बड़े जो आयुर्वेद एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड जो एक्सपर्ट है उनको हम यहाँ पर इस वेबसाइट में और उस Ayushyogi नाम के यूट्यूब चैनल में हम लेके आएंगे। इस तरह के जो जटिल रोग है उसको कैसे समझे, है ना, एज अ जो स्टडी करने वाले जो स्टूडेंट है उनके लिए बहुत बेहतर दिन आने वाला है। बस थोड़ा सा आप प्रतीक्षा करें। आपने नाड़ी सीखना है या आयुर्वेद सीखना है या ज्योतिष सीखना है या कुछ भी सीखना है, आप उस वेबसाइट के माध्यम से फ्री में आप हमारे यहाँ से सीख सकते हैं। तो बने रहिए इस चैनल के साथ। आने वाले समय में हम आप सभी लोग एक साथ मिलकर के जूम ऐप के माध्यम से घंटों बात करेंगे किसी एक विशेष टॉपिक के ऊपर। तो आज दीजिए विदा, जय श्री राम।